हेलो एवरीवन, आप सभी का आपके अपने चैनल Shara's Tutorial पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं class 10 के बच्चों के लिए HSLC 2016 का ग्रामर पोर्शन लेकर के आई हूँ। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि 2016 में किस टाइप के ग्रामर क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। और साथ ही मैं आप लोगों को आंसर भी प्रोवाइड कर दूँगी ताकि आप जितनी बार भी वीडियो देखें, वीडियो देख करके ही आपको लर्न हो जाए, ठीक है। आपको एक्स्ट्रा से पढ़ने की कोई ज़रूरत ना पड़े। यहाँ पे देखिए, पहला है निम्नलिखित किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखो। पहला है माता। माता का अर्थ होता है माँ और जननी, पर्यायवाची, ठीक है। देन संसार, दुनिया, विश्व, कृषक, किसान, खेतीहर, सेवक, दास या नौकर, ठीक है। देन निम्नलिखित किन्हीं दो शब्दों के विलोम शब्द लिखो। अपव्यय का होता है मितव्यय, दुर्लभ, सुलभ। देन सृष्टि, प्रलय, सधवा, विधवा, ठीक है। देन है आप लोगों का निम्नलिखित किन्हीं दो शब्द युग्मों के शब्दों के अर्थ का अंतर स्पष्ट अंतर लिखो, ठीक है। यहाँ पे कभी-कभी ये, ये जो वर्ड है आपका शब्द युग्म, ये कभी-कभी आता है शब्द जोड़ो, ठीक है। शब्द जोड़ो का अर्थ में अंतर स्पष्ट करो, ठीक है। या फिर कभी-कभी आता है श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द लिखो, ठीक है, इस तरीके से आता है। बट जहाँ पे भी इस तरीके से हाइफन हो तो समझ जाना कि दोनों का अर्थ आपको लिखना है, ठीक है। यहाँ पे देखो हन, हंस, हंस मतलब क्या होता है? हंसना, और हंस मतलब होता है एक पक्षी, ठीक है। मेघ मतलब बादल, मेध मतलब यज्ञ, दिन मतलब दिवस, दिन मतलब गरीब, ठीक है। छोटा दी है तो दिवस और बड़ा वाला है तो गरीब। अवस्था मतलब हालात होती है और व्यवस्था मतलब होता है इंतज़ाम, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर 4 है निम्नलिखित किन्हीं दो शब्द समूह के लिए एक एक शब्द लिखो। वह स्थान जहाँ मुर्दे जलाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? शमशान घाट, ठीक है। देन जो देने योग्य हो, ठीक है, देय, जो कहा गया है, कथित, जो शत्रु की हत्या करता है, शत्रुघ्न, ठीक है। देन निम्नलिखित में से किन्हीं दो uh, व्यास वाक्य के समास साधित करके समास का नाम लिखो। तो यहाँ पे देखिए जो समास वगैरह है ना, जो भी ग्रामर पोर्शन बेसिकली आपका वो मैटर नहीं करता है किस ईयर का है, ठीक है। तो ग्रामर बेसिकली आप लोग फॉलो कीजिए, ग्रामर प्रीवियस ईयर ही आता है, एक्स्ट्रा कुछ नहीं आएगा। अगर चैनल को फॉलो कर रहे हैं तो डेफिनेटली हिंदी में तो आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी जहाँ तक मुझे पता है। आ, बाकी आप लोगों के प्रिपरेशन के ऊपर भी डिपेंड करता है आप लोग किस तरीके से तैयारी कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे देखो शक्ति के अनुसार यथाशक्ति अव्ययीभाव समास। और हाँ, जो लोग चैनल से नहीं जुड़े हैं या जुड़े हुए हैं फिर भी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि मैं अब इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ही आप लोगों को देने वाली हूँ। तो अगर आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस नहीं करेंगे तो आपका ही लॉस होगा, आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, ठीक है। फिर देखो नौ दो नौ रत्नों का समाहार क्या होगा? नवरत्न द्विगु समास, ठीक है। नील है कंठ जिसका, नीलकंठ।
अर्थात शिव, बहुव्रीहि समास। देन यश और अपयश, यश अपयश द्वंद्व समास, ठीक है। देन निम्नलिखित किन्हीं दो मुहावरों का वाक्य में प्रयोग करो। बाएं हाथ का खेल मतलब आसान काम, ठीक है। जब मुहावरे बनाते हैं तो बाएं हाथ का खेल का मीनिंग क्या होता है, आसान काम, ठीक है। बट जब सेंटेंस आप मेक करोगे तो आपको बाएं हाथ का खेल ही एट द एंड लगाना है, ठीक है, आसान काम नहीं लगाना है, ठीक है। ऐसे लिख सकते हैं कि एक सेंटेंस अगर मैं बोलूँ कि गन्ने का जूस बनाना राम की बाएं हाथ का खेल है, ठीक है। गन्ने का जूस बनाना, जूस मतलब शरबत, ठीक है। गन्ने का शरबत बनाना राम के बाएं हाथ का खेल है। तो मैंने क्या शब्द यूज़ किया, बाएं हाथ का खेल, ठीक है। तो जब आप सेंटेंस मेक करते हो तो मीनिंग को नहीं लिखते हो, उसका जो मेन वर्ड है हमारा बाएं हाथ का खेल हो गया, पत्थर की लकीर हो गई, ठीक है, तो ये लिखते हैं। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, अर्थ को ही एट द एंड लगा देते हैं। तो एट द एंड सेंटेंस के एंड में हमें अर्थ नहीं लगाना है, मुहावरा ही लगाना है, ठीक है। देखिए पत्थर की लकीर मतलब पक्की बात, गुड़ गोबर होना मतलब काम बिगाड़ना, टाल मटोल करना मतलब बहाना बनाना, ठीक है। राम को जब भी उसकी माँ पढ़ने बोलती है वो टाल मटोल करता रहता है, ठीक है, इस तरीके से। देखो निम्नलिखित किसी एक वाक्य को सरल वाक्य में परिवर्तित करो। जो गंदा लड़का है वो दूसरों को प्रभावित नहीं कर सकता, तो गंदा लड़का दूसरों को प्रभावित नहीं कर सकता, ठीक है। देन जो मरता है वह क्या ना करता, ये आप लोग होमवर्क में है, आप लोगों का कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, देखती हूँ क्या लिखते हो। और हाँ, ज़ोरों से मुझे ज़ोरों की भूख लगी था ना, कुछ ऐसा कुछ था ना, तो उसका आंसर होगा मुझे बहुत भूख लगी है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, या मुझे तेज भूख लगी है या बहुत भूख लगी है, ठीक है। एट नंबर है, निम्नलिखित किन्हीं दो वाक्य को शुद्ध करो। मैंने दो ग्रंथ पढ़ा, हम लोग ग्रंथ नहीं लिखते हैं, ऊपर डॉट लगाना मैं भूल गई, यहाँ पे डॉट लगेगा, ठीक है, यहाँ पे डॉट लगेगा। तो मैंने दो पुस्तक पढ़ी, ठीक है। पिताजी आप जाओ, तो पिताजी आप जाइए, वी शुड गिव रेस्पेक्ट, ठीक है। हम लोग बड़े लोगों को क्या देते हैं, रेस्पेक्ट देते हैं। वह लोग आ गए, तो वह लोग नहीं होता है, वे लोग आ गए, ठीक है। देन श्री कृष्ण के अनेकों नाम है, तो श्री कृष्ण के अनेक नाम है, अनेकों नहीं अनेक नाम है, ठीक है। देन देखिए अलंकार में क्या आया था, अलंकार में आया था यमक अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार का साधारण परिचय दे। और मैं आप लोगों को बोल दूं, अगर आप लोगों ने अलंकार नहीं किया तो अभी भी टाइम है, चैनल पे अलंकार के ऊपर वीडियो बनाया है विद ट्रिक्स, आप उस वीडियो को देखिए और डेफिनेशन और एग्जाम्पल भी बहुत इजी इजी मैंने प्रोवाइड किया है, ठीक है। अगर लिंक नहीं मिल रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, उसका भी पीडीएफ डाला हुआ है चैनल पे, तो आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिखने की कोई परेशानी नहीं आएगी आपको, ठीक है। तो चलिए तब तक के लिए बाय, टेक केयर।